दॉक्टर भदंत ग्यानरत्न महाथेराजी से जो प्रवचन होते थे मैं बड़े ध्यान से सुनता था एक वार किसी ने उनसे प्रसंद किया कि जो 5000 का जो हम चक्र बोलते हैं कि एक बुद्ध का जो धम का चक्र है वो 5000 साल का होता है इसका क्या मतलब है यह 5000 साल का चक्र क्या है समस्या तो उन्होंने जो जबाब बताया मैं आपको बता देता हूँ उन्होंने कहा कि किसी बुद्ध में जब कोई बुद्ध आते हैं तो जब उनको बोधी प्राप्त होती है तो वहां से 500 साल तक 500 येर तक अगर भिकुर भिकुनी का अगर संग बना है यानि कि अगर खाली भिकु संग बना है तो 1000 साल तक असर रहेगा उसका और अगर भिकुरी संग बना है तो 500 साल तक असर रहेगा क्या असर रहेगा? 500 साल तक बहुत सारे लोग अरत होंगे निब्बान प्राप्त करेंगे अमत्पत प्राप्त करेंगे और वो बहुत ज़्यादा अरहंत या अरहत हो जाएंगे और 500 साल के बाद अगर भिकुनिसंग और भिकुसंग दोनों हैं तो अगले 500 से लेके 1000 साल तक वो फिर अरत कम होंगे और अनाकामी जादा होंगे अनाकामी स्टेज वो है जिसमें जीवन में एक बार तोर लेगा उसके बाद वो निब्बान को प्राप्त करेगा और उसके बाद जो 1000 से पंदर साल है यानि 5 साल और है उसमें वो सक्दा कामी बनेगा सक्दा कामी का मतब है कि वो एक वा जीवन और ले सकता है ले भी सकता है नहीं भी ले सकता है फिर निब्बान को प्राप्त करेगा और जो 1500 से लेके और 2000 साल का जो gap है उसमें वो सोतापन होगा यानि कि वो धम्म को अच्छी तरह समझ लेगा और वो निर्बान की रहा पे आगे बढ़ जाएगा और जो 2000 से लेके 2500 साल का जो समय है यानि 500 साल का जो अगला चक्र है उस चक्र में लोग बातें करेंगे धम्म को ना तो कोई सोतापन होगा ना सग्दागामी कोई कोई हो सकता है मगर जनरली इर्टेंड नहीं रहेगा और उस समय वस धरम की बात रहेंगे और धरम पूरते से खतम हो जाएगा और एधम का रिजल्ट आ जाएगा यानि एधम हा भी हो जाएगा और फिर अगला साइकल स्टार्ट होगा जो इसको उठाएगा यानि कि 5000 साल से लेके 3000 साल तक उसमें धम की बहुत बातें होंगी धम आगे बड़ेगा सारे लोग धम को जानेंगे सीखेंगे और उसके बाद फिर तीन हजार साल से लेके और साड़े तीन हजार साल तक फिर लोग सोतापन होंगे यानि उल्टा चलेगा और साड़े तीन हजार साल से लेके चार हजार साल तक फिर उसमें सग्डा कामी होंगे और फिर चार हजार से लेके साड़े चार हजार साल तक फिर उसमें अनागामी होंगे और फिर ऐसे ही अगले साड़े चार हजार साल से लेगे और पांच हजार साल तक उसमें निभान को प्राप करेंगे और फिर एक नया बुद्ध आएगा जिसको मैतरी बुद्ध करके बोलते हैं कुछ लोग के मैत्री बुद्धाएंगे यह चक्र उन्होंने बताया यानि कि जैसे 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 धम का पतन होता है यानि मनुष्य धम को मानना बंद कर देता है धम का पतन तो कभी नहीं होता यानि कि लोगों का जैसे जैसे कम होना शुरू हूगा यह धाईजार साल तक चलेगा और फिर धाईजा़ साल के बाद में पुन्यकरम बन не सुरू होगा फापकरम देदे रेक कम होना सुरू होगा इसको चक्र बोलते हैं तो 1956 में याने कि under और पापकरम जो है वो अपने पीक पर है तो फिर इसको ऊपर शड़ाने के लिए यानि पाप को कम करने के लिए पुन्य करम आने के लिए धम को दुबारा से भारत में आ गया तो भगवान बुद्ध का जो धम था उसको बावासा डॉक्टर अमेट कर लेकर लेकर आए और 1956 वही साल है जब धाय जार साल से अगला चक चल चुका है अब ये लगाता चलता रहेगा और अगले 500 साल में ये पूरी दुनिया में एस्टाबिस हो जाएगा बहुत तेजी से और फिर लोग सोता पन भी होंगे अनागामी भी होंगे और वह अरत भी होंगे और फिर पाप की जो कर्म है वो कम होता चला जाएगा और अपने Portal पर, अपने YouTube पर, अपने Facebook पर, या किसी भी जो भी app है उस पर आप यहां से download करकर Team22 से या Facebook से या मेरे page से कही से भी कोई भी वीडियो ले सकते हैं, उसको download कर सकते हैं, उसमें अपने नाम का कुछ भी add कर सकते हैं, या अपनी commentary कर सकते हैं, उस वीडियो का कोई भी part आप ले सकते हैं, उसका प्रिंटर मैट्रिल भी बना सकते हैं, उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं, उसका आउडियो चेंज कर सकते हैं, उसका वीडियो ले सकते हैं, आप जैसे भी चाहें Team 22 की किसी भी वीडियो का या सारी वीडियो का इस्तमाल कर सकते हैं, ये हमे आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेज कर या इसका लिंक भेज कर या इसमें से कोई भासा बदल कर या इसको प्रिंट कर कर या इसको लोड कर कर या डाउनलोड कर कर या इसको टीवी में बच्चों को दिखा कर या किसी को gift करकर जैसे भी चाहें वैसे इसको आगे पहुँचाएं। धम की सेवा सबसे बड़ी सेवा है क्योंकि धम दान, धम को देना सभी देने में, यानि जितना भी हम किसी को देते हैं, दान देते हैं, उनमें सबसे बड़ा माना चाता है। अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है, तो आप हमें लिख के भेज दीजिए, हम दूसरा वीडियो बना कर आपको भेज देंगे। आप धम की सेवा में साहिक बने, धम आपको खुब लाब लाब देगा, धम आपको लाब देगा, आप धम को लाब देंगे, ये दोनों इंटरचिन है, यही धम की प्राकरतिक नियम है, धन्यवाद. तम्मं सेनं गच्छामी, संगं सरेनं गच्छामी, तूथियं पी बुद्धं सेनं गच्छामी, तूथियं पी धम्मं सेनं गच्छामी, तूथियं पी धम्मं सेनं गच्छामी, दूथियं पी बुद्धं सेनं गच्छामी, तूथियं पी धम्मं सेनं गच्छामी, तूथियं पी धम्मं सेनं गच्छामी, तूथियं पी धम्मं सेनं गच्छामी, झाल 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